हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Sujita Kitchen में। आज हम आपके लाए हैं सरसों के पत्तों का बहुत ही ज़्यादा टेस्टी नए तरीके से पकौड़े की रेसिपी, जो खाने में टेस्टी और क्रिस्पी बनकर तैयार होगा। तो चलिए इस रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। नए तरीके से पकौड़े बनाने के लिए सबसे पहले हमने यहाँ पर सरसों के पत्ते लिए हैं। पत्तों के सारे डंठलों को काट कर हमने अच्छे से सारे पत्तों को धो लिया है और हमने यहाँ पर जो पत्ते लिए हैं वो कुछ इस तरीके से बड़े-बड़े लिए हैं। हमें यहाँ पर पत्ते बड़े-बड़े चाहिए। तो चलिए अब हम इसके लिए पेस्ट तैयार करेंगे। पेस्ट तैयार करने के लिए सबसे पहले हमने यहाँ पर एक कप बेसन लिया है। इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर, एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, स्वाद के अनुसार नमक, दो चुटकी हींग डालेंगे। इससे हमारे जो पकौड़े में फ्लेवर बहुत ही अच्छा आएगा। दो छोटा चम्मच चावल का आटा, इससे हमारे जो पकौड़े हैं बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनकर तैयार होंगे। अब डालेंगे अदरक, लहसुन, हरी मिर्च, प्याज का पेस्ट एक चम्मच। अब हम सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमने सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसका एक अच्छा सा पेस्ट बनाकर तैयार कर लेंगे। ये देखिए, इस तरीके से हम पेस्ट को अच्छे से फेंट लेंगे। अब हमारा पेस्ट बनकर तैयार है। अब हम लेंगे एक सरसों का पत्ता। पत्ते के जो ये मोटी-मोटी नसें हैं हम इनको बेल कर अच्छे से हल्के हाथों से दबा देंगे इस तरीके से। ये देखिए, तो देख सकते हैं हमने किस तरीके से अच्छे से नसों को दबा दिया है। इसी तरीके से हम सारे पत्तों की नसों को दबा देंगे। हमने सारे पत्तों को बेलकर इनकी नसों को दबा दिया है। अब हम एक पत्ता लेंगे, पहले इस तरीके से रखेंगे और जो हमने बैटर तैयार करा था हम उसको लगाएंगे हाथों से इस तरीके से। इस तरीके से अच्छे से पेस्ट को हाथों से फैलाएंगे पत्तों पे। पेस्ट को हमने एक पत्ते में लगा लिया है। अब हम दूसरे पत्ते को रखेंगे इसके ऊपर इस तरीके से और हम इसके ऊपर भी पेस्ट लगाएंगे, अच्छे से हाथों से फैलाएंगे। इसी तरीके से हम एक दूसरे पे पत्ते रख रख के पेस्ट को अच्छे से लगा लेंगे पहले। अच्छे से पत्तों को फैलाकर पेस्ट को लगा लेंगे इस तरीके से।
पत्तों पे हमने पेस्ट को अच्छे से लगा लिया है। अब हम पत्ते को रोल करेंगे हाथों से इस तरीके से। और अच्छे से इसके ऊपर भी पेस्ट को लगाएँगे। और अब हम इसे रोल करेंगे इस तरीके से। देख सकते हैं, हमने एक रोल बनाकर तैयार कर लिया है। इसी तरीके से हम सारे पत्तों के रोल बना लेंगे। हमने सारे पत्तों में पेस्ट को लगाकर सारे रोल बनाकर तैयार कर लिया है। तो चलिए अब हम इन्हें स्टीम करेंगे। स्टीम करने के लिए पहले हमने यहाँ पर छेद वाली थाली ली है और इसमें तेल को लगाएँगे और अच्छे से हाथों से फैला लेंगे। थाली में हमने तेल को अच्छे से लगा लिया है और यहाँ पर हमने भगोने में पानी को गर्म करने के लिए रख दिया है और अच्छे से अब हम पानी को गर्म कर लेंगे। पानी अच्छे से गर्म हो गया है। अब हम इसके ऊपर छेद वाली थाली रखेंगे और हमने जो रोल बनाकर तैयार करा था उसको रखेंगे। हमने तेल इसलिए लगाया है ताकि जो हमारे रोल हैं वो चिपके ना। तो हम यहाँ पर सारे रोल को अच्छे से रख देंगे इसमें। हमने सारे रोल को रख दिया है। अब हम इसे ढककर पाँच मिनट तक हाई फ्लेम पर अच्छे से स्टीम कर लेंगे। पाँच मिनट हो चुके हैं तो चलिए चेक कर लेते हैं। तो देख सकते हैं हमारा जो रोल है वो अच्छे से स्टीम हो चुका है। अब हम इसे निकाल लेंगे। रोल को हमने निकाल लिया है। अब हम इसे थोड़ी देर के लिए ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। रोल अच्छे से ठंडा हो चुका है तो चलिए अब हम इसे छोटे छोटे पीसेस में कट कर लेंगे इस तरीके से। ये देखिए, इस तरीके से हमें छोटे छोटे पीस करना है। तो देख सकते हैं हमने यहाँ पर रोल के छोटे छोटे पीसेस कर लिए हैं। इसी तरीके से हम बाकी रोल्स के भी छोटे छोटे पीसेस कर लेंगे।
हमने सारे रोल के छोटे छोटे पीसेस कर लिए हैं तो चलिए अब हम इन्हें गर्मा गर्म तेल में फ्राई कर लेंगे। इस तरीके से हम पकौड़े को गर्मा गर्म तेल में डालेंगे। पकौड़ों को हमने तेल में डाल दिया है। हाई फ्लेम पर हम इन्हें एक साइड से फ्राई होने देंगे अच्छे से। पकौड़े एक साइड से फ्राई हो गए हैं, अब हम इन्हें दूसरी साइड से फ्राई करेंगे अच्छे से पलट के। पकौड़े दूसरी साइड से भी फ्राई हो गए हैं, अब हम इन्हें थोड़ा सा उलट पलट कर और भी अच्छे से फ्राई कर लेंगे। अब हमारे पकौड़े अच्छे से फ्राई हो गए हैं तो चलिए अब हम इन्हें निकाल लेंगे। हम इस तरीके से करेंगे ताकि इसका एक्स्ट्रा ऑयल निकल जाए और अब हम इसे प्लेट में निकाल लेंगे। अब हम इसी तरीके से सारे पकौड़े बनाकर तैयार कर लेंगे। तो दोस्तों, हमारा गर्मा गर्म पकौड़ा बनकर तैयार है। खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और क्रिस्पी बनकर तैयार हुआ है। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें और हमें कमेंट में ज़रूर बताएँ कि आपको हमारे सरसों के पत्तों का पकौड़ा की रेसिपी कैसी लगी और हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.